नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली। आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले आपका अंगूठा अच्छा खासा लंबा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जब अंगूठा इस प्रकार से होता है तो हस्तरेखा में ऐसे अंगूठे को बड़ा शुभ माना गया है। ऐसे व्यक्ति शिक्षा और प्यार के मामले में काफ़ी अच्छे होते हैं, ज़्यादातर आत्मविश्वास से भरे हुए होते हैं और जीवन में खूब तरक्की भी करते हैं, ये इसकी निशानी है। लेकिन जब ये कर्ब लेता है तो व्यक्ति राजनीति की भी इच्छा रखता है, इसका शौक रखता है या किसी को सपोर्ट करेगा, लेकिन इस प्रकार की इच्छा रखता है। लेकिन थोड़ा ईगो प्रॉब्लम भी ये जीवन में देता है। कई बार वाणी ऐसी बोली जाती है कि दूसरे को जो है थोड़ा लगती है वो, तो इसको संभाल के चलें तो व्यक्ति बहुत बड़ी जो है अपने जीवन में प्रसिद्धि की प्राप्ति कर लेता है। बहरहाल अंगूठा बहुत अच्छा है अगर हस्तरेखा की प्रथम दृष्टि से हम देखें। दूसरी बात करें तो यहाँ पर जो है ये मस्तिष्क रेखा है, बहुत लंबी है, तो व्यक्ति का बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है। व्यक्ति कहीं ना कहीं सकारात्मक सोचता रहता है अपने जीवन काल में और अच्छे कार्यों को करने की प्रेरणा व्यक्ति के अंदर आती है, ये भी दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि वर्तमान में व्यक्ति बहुत ज़्यादा प्रायो सोचता ही रहता है, हर समय ज़्यादातर कल्पनाओं में डूबा रहता है और व्यक्ति का मन भी बहुत ज़्यादा एकाग्रचित नहीं हो पा रहा है। लेकिन बड़ी सफलता भी व्यक्ति की जो है जिसको कहते हैं ना वेट करना, वो कर रही है और फिर भी मन जो है थोड़ा सा जो है कल्पनाओं में ज़्यादा रहेगा, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जीवन की लकीर को देखेंगे तो अंत में जो है मछली का आकार यहाँ पे बन रहा है और जहाँ से ये उदय हो रही है, इनका मतलब होता है स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व है, अपने मन मर्जी का मालिक है व्यक्ति, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में कार्य नहीं कर सकता है। खुद के निर्णयों पे चलना व्यक्ति को अच्छा लगता है। और बहुत अच्छी चीज़ ये है कि व्यक्ति के अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने का हुनर है, छोटी उम्र से ही रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना जानता है और मैनेजमेंट की ताकत भी व्यक्ति के अंदर है। पुरानी अच्छी चीज़ों को साथ लेकर के और नई अच्छी सोच के साथ उसमें सामंजस्य करके आगे बढ़ने वाला व्यक्ति है। लेकिन एक बहुत बड़ी कमी भी है।
मंगल का सीधा प्रभाव व्यक्ति के इन चीजों पे पड़ रहा है। तो इसका मतलब होता है कि व्यक्ति ज्यादातर बिना सोचे समझे बड़ा कदम उठा लेता है और ये निर्णय कई बार गलत भी होता है और इसके लिए व्यक्ति को पछताना भी पड़ता है और इसका नुकसान भी व्यक्ति को भोगना पड़ता है। तो एक चीज का ध्यान रखें, जल्दबाजी से बचें, भावनाओं में आकर बड़े निर्णय से लेने से बचें, उतावलेपन में बड़ा निर्णय लेने से बचें। ये कहीं ना कहीं संघर्ष की स्थिति को जन्म देगी, धन हानि कराएगी और कहीं ना कहीं चीज़ों को अनबैलेंस करेगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये यहाँ पे अंत में मछली का चिन्ह व्यक्ति की आध्यात्मिक और धार्मिक भावनाओं को, इस प्रवृत्ति को बढ़ाता है। और दूसरी बात होता है, ये केतु है आपके कलेक्टिव कर्माज का, जिसने, जिसकी वजह से आपका जन्म हुआ। संचय कर्मों की वजह से व्यक्ति का मनुष्य योनि में जन्म हुआ है। और ये अंत में मोक्ष कहा गया है केतु को, मोक्ष का कारक। और जीवन रेखा जब केतु पे मिलती है तो जन्म लेने का क्या उद्देश्य है व्यक्ति का, उसको दर्शित करती है। क्योंकि आप और हम लोग कई जन्मों को लेके आगे बढ़ते हैं, इसी जन्म मृत्यु के चक्कर में घुसे हुए रहते हैं। और जब हथेली में ये लगे कि जीवन रेखा सीधा जो है मणिबंध में मिल रही है, केतु पे मिल रही है, मोक्ष पे मिल रही है और उसमें मछली का चिन्ह है, तो जन्म लेने का उद्देश्य है कि व्यक्ति अपने इष्ट की साधना करे। ठीक है ना। धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवृत्ति तो होती है व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति धार्मिक होता है, आध्यात्मिक होता है, ठीक है ना। यही मछली दिखाती है, ऐसा नहीं ये धन देती है। इसका मूल उद्देश्य होता है केतु पे कि धर्म और अध्यात्म को बढ़ावा देना। ये व्यक्ति के अंदर धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवृत्ति को बढ़ाती है, इसकी पावर को जनरेट करती है। और जीवन का जो उद्देश्य है, जीवन रेखा मोक्ष की तरफ, माने अनेकों चक्र में घुसे हुए हो। अब इस जन्म का अर्थ क्या है कि व्यक्ति अपने जीवन काल में धार्मिक आध्यात्मिक कार्य करके ईश्वर की पूर्ण शरणागति जल के अब इन जन्म मरण के चक्रों से मुक्त होना उसका वास्तविक उद्देश्य है। और इसी उद्देश्य के लिए इसने इस बार जन्म लिया है। ये स्पष्ट दिखाता है इन चीजों को। अब दूसरी बात ये भी बताता है कि ये जिस तरफ देखती है, अब देखो ये सूर्य की तरफ देख रही है। यहाँ पे भले ही सूर्य बहुत अच्छा नहीं है, सूर्य विपरीत फल दे रहा है व्यक्ति को, लेकिन ये सूर्य की तरफ देखती है। और जब सूर्य अच्छी स्थिति में आता है तो क्या होता है, व्यक्ति किसी एक चीज में, चाहे धार्मिक में हो, आध्यात्मिक में हो, या जो कार्य वो कर रहा है उसमें हो, एक ब्रांड बनकर उभरता है, एक शख्सियत बन के उभरता है।
ठीक है ना, उस चीज़ का विस्तार होता है, फैलाव होता है, व्यक्ति को प्रसिद्धि की प्राप्ति होती है, नाम और यश मिलता है, कीर्ति मिलती है व्यक्ति को। ये इस चीज़ को दिखाता है, ये आपके साथ होगा ही होगा, ये इस चीज़ को दिखा रहा है। अब चले आपके कुछ सवाल ले लेते हैं, फिर अन्य चीज़ों पे चर्चा करें। आपने एक बहुत बड़ी एक सवाल लिखा है और हथेली में ढूंढना है कि किस वजह से है ये और इसका निदान क्या है। आपने लिखा है खांसी की तकलीफ है, रोग है खांसी का। अब किस वजह से रोग हुआ है, देखिएगा हथेली स्पष्ट बताती है, 0.1% भी किंतु परंतु नहीं होता है। इसकी जड़ क्या है आपकी हथेली में स्पष्ट लिखा है। ये देखिएगा आप जरा ध्यान से देखिएगा, यहाँ मंगल से लेके एक रेखा हृदय रेखा पे पहुंच रही है, एक रेखा यहाँ से लेके यहाँ पहुंच रही है, और ये दोनों की मार्केश रेखाएं हैं, ठीक है ना। और जब ये यहाँ पर इस प्रकार सा या यहाँ पे इस प्रकार से क्रॉस करती हैं, चाहे यहाँ पे हो या यहाँ पे हो राहु के क्षेत्र में, तो कुछ चीजें देती हैं, ठीक है ना। उसमें ये बीमारी भी एक है और ये सबसे आखिरी वाला चीज है। कुछ नहीं दे पाया तो बड़े रूप में ये बीमारी देता है, ठीक है ना। क्या देता है? सबसे पहले अगर आप नौकरी कर रहे हैं या आप व्यवसाय कर रहे हैं तो उसमें अड़चने देगा। नौकरी हो तो कई बार नौकरी से हटा देगा आपको, व्यवसाय कर रहे हैं नुकसान दे देगा, व्यवसाय से हटा देगा। और यहाँ से आप कहीं ना कहीं बच गए, ध्यान से सुनो मेरी बात, जिसकी भी हथेली में, चाहे महिला हो या पुरुष हो, ठीक है ना, किसी की भी हथेली में हो, देखिएगा। अब ये अगर वहां से बचा लिए, फिर ये कर्जे के दलदल में फंसा लेता है, धन हानि कराता है। अगर धन हानि करा लिए, कर्जे में नहीं भी है तो भी धन हानि कराएगा मोटे। अगर धन हानि से बच गए तो कर्जे के दलदल में फंस जाएंगे और उस दलदल से बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल पाएगा। उससे भी आप कहीं बच गए 10-20%, तो फिर ये क्या करता है, वाद विवाद में फंसाता है, करा किसी ने भरा किसी ने, और कोर्ट कचहरी का मामला बनाता है। अगर इससे आप बच गए, आपके पुण्य ऐसे रहे, कर्म ऐसे रहे, ग्रह स्थिति ऐसे रही, नहीं फंसे इसके जाल में, फिर ये रहस्यमय बीमारी को जन्म देता है। रहस्यमय, ये खांसी भी रहस्यमय ही तो है, इस इलाज ही नहीं हो पा रहा जिसका, ठीक है। और व्यक्ति लंबे दौर तक, कई बार मृत्यु तक उसी में, उसी बीमारी के साथ जो है जाता है। पूरी उम्र चाहे उसने जो है अच्छी खासी 120 उम्र की भी पार कर ली, लेकिन वो बीमारी उसके साथ लगी रहेगी, उसको चैन से नहीं रहने देगी। तो ये राहु की वजह से आपके जीवन में है। इसका क्या करना है भैया, देखिएगा, भले ही ये राहु है, लेकिन ग्यारहवें रुद्र रूप जो इसका इसको काट कर सकता है, इसके मार को जो है उल्टा कर सकता है, मानी इसकी मार इसी को दे सकता है, ठीक है ना। तो वो है ग्यारहवां रुद्र रूप हनुमान जी। उसका एक रूप और है, उसको मैं दूंगा। आपने देखा होगा हनुमान जी के कई चित्र हैं, किसी में वो झंडा लेते हैं, किसी में वो छाती फाड़ रहे होते हैं, किसी में वो आशीर्वाद दे रहे होते हैं, किसी में कोई और मुद्रा होती है। तो किस मुद्रा की साधना आपको करनी है ये मैं दूंगा, और यकीन मानिएगा आपको डॉक्टरी सलाह तो लेनी ही लेनी है, लेकिन साथ में ये साधना करनी है, उससे आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा और रोग खत्म हो जाएगा। ये मैंने प्रैक्टिकल अपनाया, मैं नाम नहीं कहूँगा, भारत की एक जगह पे गया मैं। अब कुछ लोग विश्वास मानेंगे, कुछ लोग नहीं मानेंगे मानेंगे, लेकिन रियल में उनका बड़ा जो है लंबा चौड़ा मुझे खत आया है। जब मैं वहाँ गया, उन्होंने मुझे बुलाया था वहाँ कैंप करने के लिए कि कुछ लोगों का हाथ देखना है गुरुजी, आपके लिए ये टिकट है, मैं जाता रहता हूँ। तो उन्होंने मुझे बुलाया, मैं वहाँ गया। टिकट उन्होंने कर रखी थी, खाने पीने की व्यवस्था उनकी थी, ऑफिस उनका था, लोग उन्होंने जमा किए थे। तो मैं गया तो एक व्यक्ति थे, बहुत सज्जन है, बहुत प्रतिष्ठित है वो व्यक्ति, और अब उनसे काफ़ी लगाव है हमारा। तो उनको कैंसर हो गया था। अब कैंसर हो गया तो मैंने उनको यही कहा, देखो जी मैं चमत्कार तो नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मैं केवल एक हाथ पढ़ के बताता हूँ आपको, और वो भी ऐसा नहीं कि मैं इसमें मास्टर हूँ, जितनी मुझे नॉलेज है मैं उतना ही बता पाता हूँ ईश्वर के नाम लेके, क्योंकि हम तो उनके अधीन काम करने वाले हैं। कोई व्यक्ति चमत्कार नहीं करता है, किसी के अंदर बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं होता है। जो ये कहता है ना कि मैं ये कर दूंगा, भैया वो करने वाला होता तो अपने जीवन में करता ना है। ईश्वर कराता है, माध्यम बना के भेजता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ मेरी वजह से हुआ, ईश्वर ने माध्यम बना के मुझे भेजा। कैंसर हो रखा था, मैंने उनको इकतालीस दिन की एक साधना दी, ग्यारहवें रुद्र रूप हनुमान जी की। यकीन मानेगा, ठीक इकतालीस दिन के बाद उन्होंने पूरी साधना की और कहा गुरुजी अभी नहीं कर सकता, पहली तारीख से करूँगा, कोई खास महीना बताए। और इकतालीस दिन तक उन्होंने साधना की। उसके बाद उनका जो टेस्ट आया बहुत रोमांचित करने वाला, बीमारी ही खत्म पाई। और अभी हैं वो बहुत प्रतिष्ठित पद पे है। तब से वो जो है बड़ा लगाव उनका हो गया। छोटी मोटी चीज़ों के लिए मैसेज करना, फ़ोन करना कि अब क्या करूं, आप जो है रास्ता दिखाएं। बहुत अच्छे पढ़े लिखे, बहुत बड़े पद पे हैं भारत में, और जानते भी सब हैं। अगर मैं नाम कहूँ तो सबको पता चल जाएगा कौन है, ठीक है ना। तो हनुमान जी की बड़ी शक्ति है कलयुग में, वो कुछ भी कर सकते हैं।
लेकिन उसकी किस रूप की पूजा करनी है, किस प्रकार से करनी है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ये होना चाहिए। और डॉक्टरी सलाह जरूर लेनी चाहिए। ऐसा नहीं ज्योतिष जो है डॉक्टर नहीं है, ज्योतिष सलाह देता है ये करो और इसके साथ ये करो। तो आधुनिक विज्ञान, चिकित्सा विज्ञान के ऊपर भी आपको भरोसा रखना है, उनकी सलाह भी लेनी है और यहाँ से ईश्वर की जो है कृपा भी पानी है। तो निश्चित रूप से ये आपकी जड़ है, राहु की वजह से आपको ये तकलीफ है और इसका जो है मैं आपको सॉल्यूशन दूंगा। जन्म किस कार्य के लिए हुआ है, देखो ये बहुत गहरा प्रश्न है। और अभी मैंने आपको जो जीवन रेखा है और ये कहाँ मिल रही है और इस पे क्या चिन्ह बन रहा है, ये स्पष्ट तरीके से आपको समझाया है कि किस वजह से आपका जन्म हुआ है। इस उद्देश्य के लिए, मुक्त होने के लिए आपका जन्म हुआ है, मोक्ष की प्राप्ति के लिए, जन्म मरण के बंधन से मुक्त होने के लिए आपने ये मनुष्य जीवन धारण किया है। अब देखिए यहाँ पे सब कुछ है, लेकिन यार इष्ट देव कौन है ये भी तो दिखाऊं मैं। ये देखिएगा आपकी हथेली में ये आपकी मस्तिष्क, ये हृदय रेखा है, ये आपके मस्तिष्क की रेखा है और ये आपकी जीवन की रेखा है और ये यहाँ से निकलती हुई करियर और धन की रेखा है। बहुत विकसित नहीं कहूँगा, लेकिन अर्ध विकसित एम की आकृति बन रही है। इसका मतलब है जो आपके पंच महाभूत हैं, पंच तत्व जिनसे शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, जो आपके अष्टाचक्र हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, और आपके पंच महाकोश हैं, आपके नव द्वार हैं, इनके अनुसार अगर देखा जाए तो भगवान रुद्र, महेश, आशुतोष भगवान, महादेव, देवों के देव महादेव आपके आराध्य देव हैं और इनके ग्यारहवें रुद्र रूप हैं भगवान हनुमान जी। आपको हनुमान जी की साधना करनी चाहिए। हनुमान जी के आपके इष्ट देव हैं आपके हथेली के अनुसार। और या तो आप किसी सात्विक माता की, चाहे दुर्गा हो, लक्ष्मी हो, ठीक है ना, सिद्धिदात्री हो, गौरी हो, इनकी पूजा कर सकते हैं। लेकिन मैं कहूँगा जैसा आपका हाथ है और जो आपके जीवन का उद्देश्य है और जिससे आपको चीज़ें मिलेंगी, आपको हनुमान जी की शरणागति जाना है, ठीक है ना। आपने लिखा है प्रभु का साक्षात्कार साक्षात्कार कब और कैसे होगा, कब होगा और कैसे होगा, ठीक है ना। देखिएगा जीवन लकीर है और इसके अंत में है, तो जीवन जब मुक्ति की ओर पूरी तरह से जाने बैठेगा तो आपको दो या तीन माध्यमों से आपको निश्चित रूप से प्रभु का साक्षात्कार होगा। किन रूपों में? आध्यात्मिक और धार्मिक लोग कौन होते हैं? बहुत सिद्ध महात्मा होते हैं एक, या कोई प्रकांड विद्वान जो है, कर्म कांड जो है, ब्राह्मण देवता होता है, भूदेवता जिसको कहते हैं, दो। ये प्रभु का दर्शन आपको प्रभु नहीं दिखेंगे आके, इन रूपों में आपके पास आएंगे और आपको वास्तव में उस समय अद्भुत स्थिति पैदा हो जाएगी, आप देख देंगे। लेकिन ये चौथी अवस्था पर आने पर ही होगा, उसके बाद भी आपका जीवन काफी अच्छा चलेगा। ये देखिए यहाँ है ना, ये यहाँ पे होगा और यहाँ तक आपका जीवन है। हथेली में ये, ये पार्ट बहुत लंबा होता है, कम से कम 10 से 15 वर्ष का पार्ट होता है। तो मृत्यु से 10 या 15 वर्ष पहले आपको भगवान का साक्षात्कार हो जाएगा। आपने क्या लिखा है कि कब और कैसे होगा, तो कब बता दिया और कैसे होगा ये मैंने बता दिया है, स्पष्ट है। इससे अलावा आप कोई द्वंद्व में ना रहे कि कैसा होगा। अब आपने एक बताया है, आपकी दो लड़कियां हैं, तो शादी कब होगी? देखिएगा, आपकी हथेली से ये पता नहीं चलेगा, उनकी हथेलियों से ही पता चलेगा कि उनकी शादी कब होगी, उनका जो है लाइफ पार्टनर कैसा होगा, शादी के बाद उनका जीवन कैसा चलेगा, ये उनकी हथेली से पता चलेगा। हो सकता है मुझे देखना ना आता हो तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे। है। पांचवा सवाल आप लिखते हैं, मेरी ज़िंदगी में कौन सी चीज़ पर अधिक ध्यान देना जरूरी है? साधना पर। साधना पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। यही साधना आपको जीवन में जो है उच्च कोटि की अवस्था में पहुंचाएगी। मेरी आत्मा को जीवन में चाहिए, आपकी आत्मा को जीवन में अध्यात्म की जरूरत है और आध्यात्मिक चीज़ें चाहिए, ठीक है ना। तो अध्यात्म को पाने के लिए ईश्वर की शरणागति और साधना। मुझ में ऐसी कौन सी शक्ति है जिससे मैंने कौन सा कार्य, सेवा कार्य आपको करना है? रियल कहूँ तो ईश्वर की शक्ति आपके अंदर महादेव की है, ठीक है ना। सेवा कार्य आप करें तो आप जैसे सरस्वती वाली सेवा करें, जो अगर आप इसमें संपन्न हैं तो जो बच्चे पढ़ लिख नहीं पाते हैं और पढ़ने की चाह रखते हैं, ठीक है ना, तो उनको सहायता करें, तो इससे आपके जीवन में जो है चीज़ें एकदम बुलंद स्थिति में आएगी और आपको अंतरात्मा कि पता चल जाएगा। यहाँ पे आपने लिखा है, आगे और आध्यात्मिक ऊर्जा बढ़ाने की कौन सी कोशिश करना जरूरी है, साधना में दे रहा हूँ, आप करिएगा, निश्चित तौर पे आपको अच्छा फायदा होगा। अब चलते हैं आपकी चीज़ों पर। यहाँ पे देखेंगे तो ये सीधी खड़ी है आपकी, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं लीडरशिप की क्वालिटी आपके जीवन में बढ़ने वाली है। ये भी सीधी खड़ी है आपकी, इसका मतलब है मेहनती हैं आप और मेहनत करने में कोई जो है कायरता नहीं आएगी। यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरफ झुकी हुई है, यश पाने की इच्छा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो ये थोड़ा बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। तर्जनी बड़ी होना बहुत अच्छा होता है क्योंकि गुरु का प्रभाव इस पे पड़ता है। जो मूल में बृहस्पति देवता है ना, तो बृहस्पति देवग्रह का देवग्रह का आपकी उंगली पे प्रभाव पड़ रहा है, तो इसका मतलब होता है व्यक्ति विनम्र रहेगा, डाउन टू अर्थ जिसको कहते हैं, विनम्र झुका हुआ, सत्ता को संभालने और दूसरों को नियंत्रित करने में माहिर हो जाएंगे, कार्यकुशल होंगे, व्यवहारिक होंगे, स्वाभिमानी बहुत ज़्यादा होंगे, लक्ष्य आपके जीवन में बहुत ऊंचे रहने वाले हैं, ये इस चीज़ को बता रहा है। ठीक है, अब सबसे छोटी उंगली देखते हैं, इसको मिटा देते हैं क्योंकि फिर पता नहीं चलता है। सबसे छोटी उंगली देखें, ये तो पूरी तरह से झुकी हुई है इस तरफ तक, देखिएगा कहीं ना कहीं धन कमाने की ललक भी रहेगी, लेकिन यहाँ पे इसके ये पहले पौरवे तक नहीं पहुँच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी दिखाई दे रही है। और व्यक्तित्व तो जिस प्रकार से निखर के आना चाहिए, उभर के आना चाहिए, उसमें थोड़ी कमी है। इस कमी को पूरा करने के लिए नेचुरल तरीके से यहाँ तक आप नाखून बढ़ाएं तो यकीनन ये चीज़ें आपके जीवन में अच्छी रहेंगी। अब यहाँ पे देखिएगा, सब वैसे मैंने बता दिया है, लेकिन इसको अगर देखते हैं और यहाँ पे देखें तो नारायण की भी बहुत ज़्यादा कमी, कृपा आपके ऊपर है। एक चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको, अपने जीवन में अगर आपने वास्तव में जिस चीज़ के लिए, उद्देश्य के लिए जन्म हुआ है और जो आपके अंदर भावनाएं दबी हुई है और जो आपके जीवन में होना चाहिए उसको प्राप्त करना चाहते हैं, तो दो जगह में से या तो दोनों जगह या तो एक जगह जरूर जाइएगा, और दोनों जगह उत्तराखंड में ही है।
एक है बद्री नारायण, भू बैकुंठ धाम। इस धरती पे जो बैकुंठ है वहाँ पे भगवान बद्री ध्यान अवस्था में रहते हैं, वो भी ध्यान कर रहे होते हैं। ध्यान का इतना महत्व हमारे यहाँ बताया गया है, योग और ध्यान का। तो वहाँ पे ध्यानस्थ है वो, ज्ञान की प्राप्ति होती है वहाँ जाके, और चीज़ें बहुत सारी होती हैं। भगवान का द्वार है तो क्या कहें, उसके तो कोई शब्द नहीं बनता है। या तो वहाँ का जो है आप यात्रा करें, और या ता, या तो उत्तराखंड में कुमाऊं क्षेत्र है, वहाँ पे हनुमान जी का एक मंदिर है कैंची धाम, आप वहाँ की यात्रा करें और हनुमान जी से एकाकार कर लें। यकीन मानिएगा आपको जबरदस्त चीजें उभर के आएंगी, ये दिखाई दे रहा है। अब मैंने मस्तिष्क रेखा देख ली और जीवन रेखा आपकी देख ली। करियर और धन की रेखा देखें तो ये टूट टूट कर आगे बढ़ रही है। तो ये करियर और धन की रेखा आपकी अच्छी नहीं है, खासकर करियर के लिए और धन के लिए। इसको पुष्ट करने के लिए दो चीजें दे रहा हूं, दो क्रियाएं, इनको निश्चित तौर पे करिएगा और कम से कम तीन से छह महीने तक यथावत करिएगा। पहली क्रिया है दिव्य सूर्य क्रिया, इसकी विधि है, इसका जो है एक प्रकार है वो दे रहा हूं। दूसरा है दिव्य योग ध्यान क्रिया, एक प्रकार का प्राणायाम है, योगा है, मेडिटेशन है, ये करिएगा। और तीसरा मैं दे रहा हूं साधना हनुमान जी की, ये जरूर करिएगा। इकतालीस दिन की है, ठीक है ना, और उसकी विधि अलग-अलग है, उसको जरूर करिएगा। यकीन मानिएगा आपको सब कुछ मिल जाएगा, कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीजें हमने देख ली हैं। यहाँ पे शुक्र के पर्वत को देखते हैं। शुक्र का पर्वत ठीक ठाक है आपका, लेकिन इसमें जाल बना हुआ है। जब शुक्र के पर्वत पे जाल बनता है तो ये थोड़ा सा जो है व्यक्ति किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोचता रहता है, चिंता भी कर रहा होता है। व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, परिश्रम करता है, प्रयास करता है, लेकिन पूर्णता नहीं मिल पाती है, अभाव की स्थिति बनी रहती है उसमें। लाख प्रयास करने पर, सारे साधन होने के बावजूद भी जो आंतरिक खुशियां हैं वो प्राप्त नहीं हो पाती, सुख नहीं मिल पाता है, सब चीज़ें होते हुए भी। और इसके लिए आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करनी है। यहाँ पे नीचे की ओर है, घूमने फिरने के खूब शौकिया रहेंगे। निम्न मंगल अगर हम देखें, ये थोड़ा उठा हुआ है तो ये क्षण भंगुर वाला थोड़ा गुस्सा देता है, कई बार चिड़चिड़ापन देता है, कई बार कंफ्यूजन देता है, उलझन देता है, दुविधा देता है, कई बार निर्णय लेने की ताकत में भी कमी करता है। सही से व्यक्ति डिसीजन नहीं ले पाता है कि क्या वास्तव में करना चाहिए और किस तरफ वास्तव में जाना चाहिए।
ठीक है ना? तो इसके लिए आपको जो है मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसी में इसका उपाय भी दे दूँगा, इसको ज़रूर करेगा। हाँ, आपका ये मंगल बहुत अच्छा है, इसके कारण पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और मुश्किलों से भागेंगे नहीं, डट कर उसका मुकाबला करेंगे। यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से चीज़ें बनती हुई दिखाई दे रही है और इस प्रकार से चीज़ें बन रही, एक मंदिर जैसा बन रहा है और वो है आपका जो है बृहस्पति पर्वत पर। ये स्पष्ट बताता है। और उसके साथ साथ यहाँ देखेंगे तो एक जो है स्पष्ट जो है पद्म का साइन बन रहा है। बृहस्पति पे मंदिर का बनना, चतुष्कोण का बनना और दोनों के बीच में जो है पद्म का चिन्ह बनना, ये बताता है कि व्यक्ति के अंदर ऐसी नॉलेज जनरेट होने वाली है, विशेषकर आध्यात्मिक मामले में, धार्मिक मामले में, क्योंकि ये ज्ञान को देता है कि कहीं ना कहीं जो है वो चीज़ें इनके लिए एक वरदान साबित होंगी। दूसरी बात है, व्यक्ति जिस फील्ड में भी रिसर्च करना चाहे, शोध करना चाहे, उसकी भरपूर नॉलेज व्यक्ति के अंदर आएगी, समझ और नॉलेज बेहतरीन रहेगी और इसमें एक बहुत अच्छे मुकाम तक व्यक्ति जाएगा, हायर लेवल तक व्यक्ति जाएगा, अच्छी पोजीशन आपको इस क्षेत्र में मिलेगी, इस चीज़ को दिखाता है। शनि का भी प्रभाव पड़ रहा है, थोड़ा रहस्यमय स्थितियों को दिखाता है ये। अगर व्यक्ति कहीं ना कहीं व्यापार में उतरता है और व्यक्ति की ये रेखा स्पष्ट हो जाती है तो करियर और धन के क्षेत्र में व्यक्ति को पूरी तरह से स्टेबिलिटी आएगी, ये इस चीज को दिखा रहा है, ठीक है ना। तो ये आपका गुरु का पर्वत है, बहुत अच्छा है, सुंदर है। अब यहाँ पे देखेंगे शनि, शनि भी आपका अच्छा है, बेहतरीन है। सूर्य पे अच्छी लकीरें हैं, सब कुछ है, लेकिन सूर्य पूरी तरह से बैलेंस नहीं है और इस सूर्य की वजह से जितना प्रयास आपके द्वारा किया जा रहा है किसी भी क्षेत्र में, उन प्रयासों में पूरी सफलता की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, ठीक है ना। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय मिलना चाहिए, जो पूरा क्रेडिट मिलना चाहिए, वो आप तक उस रूप में नहीं पहुंच पा रहा है। ऐसे में जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस प्रकार से चीज़ें उभर कर नहीं आ रही हैं, निखर के नहीं आ पा रही हैं। एक सहजता से, एक सरलता से जो रास्ता मिलना चाहिए, वो रास्ता किसी भी मामले में उस प्रकार से नहीं मिल पा रहा है। और फिर इसके कारण जो आपके शारीरिक चक्र हैं ये इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं इसका प्रभाव आपके जीवन पर पड़ रहा है। कहीं ना कहीं शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य में इसका प्रभाव पड़ रहा है। आपके अंदर की जो ऊर्जा है, जो आंतरिक खुशियाँ हैं, जो उत्साह है, ये बिखरी हुई दिखाई दे रही हैं। ये पूरी तरह से संगठित होकर काम नहीं कर पा रही। तो इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ। उस दिव्य सूर्य क्रिया के कारण आपकी जो शारीरिक चक्राज है, वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्राज के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएँगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहाँ आपका शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य शानदार रहेगा, वहीं आपका जो है मन बेहतरीन स्थिति में रहेगा और आपको एक सहजता से रास्ता मिल जाएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे आंतरिक खुशियाँ हो, चाहे आपका उत्साह हो, चाहे जीवन की ऊर्जा हो, इनकी आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये परस्पर तालमेल में आ जाएँगे। आपका बुद्ध बहुत अच्छा है, इसका लाभ आपको बहुत अच्छा मिलेगा। चंद्रमा कहीं पे बहुत ज़्यादा उठा हुआ है, कहीं पे बहुत ज़्यादा बैठा हुआ है, तो चंद्रमा का बहुत अच्छा फायदा नहीं मिल पा रहा है। इसके कारण कई बार मन गड़बड़ रहता है व्यक्ति का, मानसिक परेशानी ये दे सकता है, कई बार भावुकता दे सकता है या इमोशनली थोड़ा परेशान रह सकते हैं। चंद्रमा के कमज़ोर होने से कई बार मन अच्छा नहीं रहता है। मन से सीधा जुड़ा हुआ है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, इसलिए पेट ठीक नहीं रहेगा। माँ का सुख मिलना थोड़ा कठिन है और कभी-कभी नींद आने में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ सकती हैं। तो इन सबको ठीक करने के लिए एक साधना दे रहा हूँ, उस साधना को जरूर करें और दो क्रियाएं दे रहा हूँ, उनको जरूर करें, आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।